Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो Ministry of Rural Development यानी कि ग्रामीण विकास मंत्रालय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से आपकी वैकेंसीज आ गई है। तो जैसा भी आपको सबको पता होगा कि जो ग्रामीण विकास मंत्रालय है उसका एक बेहतरीन प्रोजेक्ट है NRLM, national rural livelihood mission, ठीक है। तो वो हर स्टेट के अंदर बेसिकली काम करता है और उसके अंदर पोजीशन आपके लगातार हर महीने आपको देखने को अलग-अलग स्टेट में मिलती ही रहती है, ठीक है। तो अभी दोबारा से पोजीशन आ गई है और पोजीशन बहुत जल्दी आई है और एक दो दिन में ही क्लोज हो जाएंगी। तो वीडियो जल्दी देख लो और आज ही आप अप्लाई कर लो अगर आप एलिजिबल हो तो। कंप्लीट वीडियो लास्ट तक देख लेना। ऑल इंडियंस आप इसमें एलिजिबल वैसे तो आप आराम से कर सकते हो, ठीक है। लेकिन इसमें कैटेगरी दी है और एक कंडीशन भी दी है कि अगर आप इस फॉर्म को भर रहे हो तो आप कैटेगरी ए, कैटेगरी बी और category C and category D, इन चार कैटेगरी में से किसी एक कैटेगरी में आपका जो यूनिवर्सिटी है, आपका जो इंस्टीट्यूशन है वो आना चाहिए, तब भी आप फॉर्म भर सकते हो, ठीक है ना। तो आप देख सकते हो जो ग्रुप ए में है उसमें जो इंस्टीट्यूशन रखे हुए हैं उसमें सैलरी मिलेगी 57,500। ग्रुप बी के जो इंस्टीट्यूशन है उसमें मिलेगी 46,000। ग्रुप सी के इंस्टीट्यूशन में मिलेगी 40,250 rupee and group D institution में 34,500 की आपको मंथली सैलरी मिलेगी। young professional की पोजीशन है, 3 साल का स्टार्टिंग फेज आपका रहने वाला है, ठीक है ना। पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा है, किसी भी स्ट्रीम में आपने मास्टर्स करा है आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो ग्रुप ए में आपके I am, जितनी I am, I am है इंडिया के, ठीक है, वो हो गए आपका, और आपके आई आई टीज हो गई सारी, B H U, S P, J I M R, F M S, F M S Delhi, J N U हो गया आपका, ठीक है। और जितनी भी एन आई टीज हैं, और N I Ts only B Tech और एम टेक के लिए है, ठीक है ना। ब-, बाकी सोशल और बाकी जो लेबर स्टडीज वगैरह कॉलेज है, सेंटर फॉर इंफॉर्मेशन सेक्टर, वो सब ग्रुप ए में है। ग्रुप कैटेगरी बी में देखो आपके टिस, एन आई एफ टी, ठीक है, डी एम आई ए जयपुर, आपका I triple I T I Hyderabad, triple I T Allahabad, ठीक है, new Delhi, I A R Delhi school of social work, faculty of ecology, Jamia Millia Islamia इसमें इसके अंदर है, ठीक है ना। और जामिया मिलिया इस्लामिया का कौन सा department of social work and, uh, uh, mass communication, ये सारे हैं। अ, कैटेगरी सी में आपके देखो बहुत सारे रखे हैं ना, करनाल का कॉलेज है, जयपुर आई आई सी डी है, भारतीय Shanti Niketan social work Xavier institute है, अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी हो गई वो इसमें है। और ग्रुप डी में बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी और संजय गांधी, अ, डायरी साइंस टेक्नोलॉजी, उसके बाद बहुत सारी यूनिवर्सिटी है। पूरी लिस्ट ये है, इसका लिस्ट का जो लिंक है इंस्टीट्यूशन का वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप आराम से इसको रीड कर सकते हो, ठीक है। तो देखो मास्टर्स मांगा हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, मास्टर्स नहीं है तो बीटेक करा हुआ आपने तो अप्लाई कर सकते हो, या फिर कोई पोस्ट ग्रेजुएट, आ, 4 ईयर का कोर्स हो, यानी कि एमबीबीएस या फिर बी एल एल बी वगैरह भी अप्लाई कर सकते हैं। अब कहाँ से पोजीशन आई है देखो, an opportunity to young talented professional, तो रूरल लिवलीहुड मिशन यानी कि बिहार स्टेट में आपकी पोस्टिंग बेसिकली होनी है, ठीक। और जो टोटल पोजीशन है वो कितनी है, 34 पोजीशन है जो कैटेगरी वाइज डिवाइड की गई है, ठीक है ना। तो बिहार जीविका मिशन के अंदर पोजीशन है आपकी, और अगर आप इसमें अप्लाई कर रहे हो तो आपको एक्सपीरियंस भी चाहिए, मैक्सिमम 3 ईयर का एक्सपीरियंस आपसे मांगा हुआ है आपके सब्जेक्ट में, जो भी जिसमें भी आपने मास्टर्स करा है उसमें आपके पास होना चाहिए, ठीक।
और मैक्सिमम एज अप्लाई करने की थर्टी ईयर आपकी मांगी गई है, ठीक है। और बस हो गया इतना ही, ज़्यादा कुछ क्वालिफिकेशन है भी नहीं। और देखो आपको जो स्टार्टिंग पीरियड है for young professional programme for the society, the contract would be three year, ठीक है। And however based on annual performance the incumbent and contract may be terminate earlier, ठीक है। तो बढ़ भी सकता है और कोई दिक्कत हुई तो आपका, आपको बाहर भी कर सकते हैं, बट स्टार्टिंग फेज आपका तीन साल का इसमें रहेगा। young professional में एज आपकी थर्टी ईयर मैक्सिमम एज है। अगर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्टेड होता है तो आपको group discussion and personal interview के लिए बुलाया जाएगा। तो जितना मुझे लगता है कि इसका ऑनलाइन ही आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है ना। तो जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या है, group discussion follow by personal interview आपका इसमें रहेगा। स्टार्टिंग डेट इसकी पंद्रह फरवरी स्टार्ट हो गया है। लास्ट डेट जो है फॉर्म भरने की वो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी यानी कल चौबीस फरवरी तक आप इसके फॉर्म भर सकते हो। और आपका जो जीडी और इंटरव्यू होगा वो मई दो हज़ार चौबीस में लिया जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो, अगर आप एलिजिबल हो तो इसी पीडीएफ में ये लिंक दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके आप सिंपल सा फॉर्म अपना भर सकते हो। कोई फीस नहीं है, कोई एग्जाम आपको नहीं देना, ठीक है। अगर और कोई क्वेरी है तो इस लिंक से आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके यहाँ देखो बिहार लिवलीहुड मिशन सोसाइटी में आप जा सकते हो। यहाँ पर आपको ये सब चीजें जितनी भी नोटिफिकेशन वगैरह आपको सब यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा। ministry का ये प्रोग्राम है, बेहतरीन सर्विस आपकी रहेगी, आप इसको भर सकते हो। अगर आप एलिजिबल हो तो आप फॉर्म भरिए, सिंपल गूगल फॉर्म है और आज ही अप्लाई कर दो। अगर आपके, अगर आप एलिजिबल नहीं हो तो अपने दोस्तों तक शेयर करो, ठीक है ना, क्योंकि लास्ट डेट कल तक लास्ट डेट है। बाकी चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो। बाकी आपको पता है कि रात को हर इवनिंग आठ बजे अपडेट आती है इंपॉर्टेंट, तो आज भी रात को आठ बजे अपडेट आएगी आपके लिए। बहुत अच्छी वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के प्रोग्राम से डब्ल्यूसीडी के वुमेन एंड हब सेंटर्स के बहुत सारे वैकेंसीज आई हैं FRESHERS के लिए, तो उसके ऊपर बात करेंगे आज रात को। और लगातार चैनल पर अच्छी वीडियो आपके लिए आती रहती है, तो भाई चैनल को शेयर करो, नए हो सब्सक्राइब करो, बाकी वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो। जल्द मिलते हैं एक और अच्छी अपडेट में, तब तक के लिए thank you so much.